मित्रों, आज आपके मन पसंदीदा चैनल पर लेकर उपस्थित हैं नथमल जी की हवेली, जो कि राजस्थान के जैसलमेर शहर के मध्य में स्थित है। यह अपनी स्थापत्य शैली के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है, जो राजपूत और मुगल डिजाइनों का मिश्रण है। इस हवेली को महारावल वैरीसल द्वारा दीवान मोहता नथमल के निवास के रूप में बनवाया गया था। जैसलमेर को सोनार किला या स्वर्ण किले की भूमि के रूप में जाना जाता है। जैसा कि नाम से पता चलता है, जैसलमेर के किले के अंदर सजी इमारतें और नक्काशी ज़्यादातर पीले बलुआ पत्थर से बनी है। इस प्रकार जब इन संरचनाओं पर झिलमिलाती धूप पड़ती है तो चारों ओर एक सुनहरी रोशनी निकलती है, जिससे यह आभास होता है कि प्रत्येक संरचना शुद्ध सोने से बनी है और इस प्रकार पड़ा सोनार किले का नाम। यह किला केंद्र में जैसलमेर राज्य के प्रसिद्ध प्रधानमंत्री दीवान मोहता नथमल का घर स्थित है। मित्रों, उनकी नथमल जी की हवेली जटिल वास्तुकला से मिलती जुलती है, जो कि एक बहुत ही रोमांचक तरह का पर्यटन स्थल है। इमारत के आकर्षक अग्रभाग पक्षियों, हाथियों, फूलों, साइकिलों, भाप इंजनों और सैनिकों के आकार में डिजाइन किए गए थे। पर्यटक भवन की दीवारों पर मवेशियों, घोड़ों और फूलों के कई उत्कीर्ण चित्र भी हम देख सकते हैं। नथमल जी की हवेली के बारे में रोचक तथ्य और सामान्य ज्ञान की बात करें तो इस इमारत का निर्माण एक दिलचस्प किंवदंती से जुड़ा है कि कैसे दो भाइयों हाथी और लूलू ने दो अलग-अलग पक्षों से हवेली का निर्माण शुरू कर दिया था ताकि अंत में इसे सभी छोरों से मिल सके। हवेली राजपूतों और स्थापत्य की इस्लामी शैलियों का संगम है। हवेली के इंटीरियर पर पेंटिंग भव्य है। आश्चर्यजनक रूप से कारों और पंखे जैसी आधुनिक सुविधाओं के चित्रण हैं, जिन्हें दोनों भाइयों ने कभी न देखे जाने के बावजूद पेंटिंग की थी।
हवेली के प्रवेश द्वार पर सीढ़ियों के दोनों ओर दो राजसी सिंह रखे हुए हैं। इन शेरों को पीले बलुआ पत्थर से जटिल रूप से उकेरा गया है और इस प्रकार जब सूरज की रोशनी पड़ती है तो वे सोने की तरह चमकते हैं। परिवार अब हवेली आने वाले पर्यटकों को पेंटिंग और अन्य संस्मरण बेचता है। यह कई बॉलीवुड फ़िल्मों का स्थान भी रहा है। मित्रों, इस हवेली को देखने का कोई शुल्क नहीं है। आने का समय सुबह आठ बजे से शाम सात बजे रोज़ाना है। मित्रों, पर्यटकों को सर्दियों के दौरान यानी नवंबर से फरवरी के महीनों के बीच इस जगह की यात्रा करनी चाहिए, क्योंकि थार रेगिस्तान की उपस्थिति के कारण जैसलमेर में गर्मियाँ बेहद गर्म होती हैं। मित्रों, आप सभी ने नथमल जी की हवेली के बारे में बहुत ही धैर्यपूर्वक एवं समय प्रदान कर जानकारी को सुना व समझने का प्रयास किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।